नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नई वीडियो में। दोस्तों, प्रॉपर्टी जो है Shabnam की, वो लगभग बताया जा रहा है कि लगभग 50 लाख से 1 करोड़ के बीच में है, यानी हो सकता है कि 90 लाख 1 करोड़ के बीच में हो, क्योंकि वो प्रॉपर्टी जो है एक कह सकते हैं वहाँ पे एक ऑलरेडी एक घर बनाया गया है और साथ में कई सारे बगीचे भी हैं जिसकी कीमत लगभग करोड़ों में है। और इस प्रॉपर्टी की निगाह जो है वो बहुत दिनों से कह सकते हैं Shabnam के चाचा चाची के ऊपर है। साथ ही और एक हकदार है, उस्मान सैफ़ी कहा गया है उसका नाम है, जो कि आपको पता ही होगा कि ताज की परवरिश कर रहा है। तो यानी कि दो लोग ऐसे हैं जो इस प्रॉपर्टी के हकदार हैं, एक Shabnam के चाचा चाची और दूसरे उस्मान सैफ़ी। अब सवाल ये उठता है कि इस दोनों में से प्रॉपर्टी किसको दी जानी चाहिए या Shabnam ने ट्रांसफ़र किसको प्रॉपर्टी करेगी, ये एक सबसे बड़ी बात है और सबसे बड़ा सवाल ये भी है। तो <clears throat> अगर कानूनी तौर पे अगर बात करें कि इस प्रॉपर्टी का हकदार कौन होगा, तो देखा जाए Shabnam के बाद जो है इस प्रॉपर्टी का हकदार ताज को होगा। हालांकि ताज अभी बालिग नहीं है, यानी वो इस सिचुएशन में नहीं है कि वो डिसीज़न ले पाए, और ना ही वो कानून जो एक एज लिमिट रखा गया कानून में कम से कम 21 साल, तो वो भी अभी तक उसका हुआ नहीं है, जिस वजह से वो ये प्रॉपर्टी उसको डायरेक्ट नहीं दिया जाएगा। तो अगर सवाल ये उठता है कि Shabnam का चाचा जो है क्या उसे मिलेगा और या फिर उस्मान सैफ़ी को दिया जाएगा। हालांकि एक खबर ये भी चली थी कि सारी प्रॉपर्टी जो है वो ट्रांसफ़र की गई है उस्मान सैफ़ी को, क्योंकि इन फ्यूचर कभी भी ताज को अगर एजुकेशन के लिए ज़रूरत पड़े तो वो जो पैसा हो इस प्रॉपर्टी के ज़रिए वो उस्मान सैफ़ी जो है ताज के एजुकेशन में खर्च कर सके। इसी वजह से Shabnam हो सकता है कि ट्रांसफ़र करे या कर दिया हो, अभी तक कोई कंफर्मेशन नहीं आई है। लेकिन इस बीच चाचा चाची जो है वो चाह रहे हैं कि ये प्रॉपर्टी जो है उनको दिया जाए, ताकि वो इन फ्यूचर अगर ताज को कभी ज़रूरत पड़े तो ये प्रॉपर्टी उसको दिया जाएगा। ऐसा Shabnam के चाचा चाची का भी कहना है। यानी कि Shabnam के चाचा भी वही कह रहे हैं जो कि उस्मान सैफ़ी के लिए सोचा जा रहा था लोगों के द्वारा कि वो उसके एजुकेशन में। अब चाचा भी कर रहे हैं कि नहीं, ये प्रॉपर्टी मेरे पास ही रहने दो और मैं इसको इन फ्यूचर में जा कर के अगर कभी ज़रूरत पड़ेगी तो खर्च करूँगा, तब ताज के लिए इसको इन फ्यूचर में इस्तेमाल किया जाएगा। लेकिन क्या लगता है आपको कि अगर चाचा चाची को ये प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र कर दी जाएगी तो क्या कभी भी हो ताज को वो प्रॉपर्टी देगा या फिर इस प्रॉपर्टी को हजम कर जाएगा? ये एक सबसे बड़ा सवाल है। तो इसका जवाब आप लोग हमें ज़रूर कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके देना, ताकि आपको क्या लगता है कि प्रॉपर्टी जो है वो चाचा चाची को मिलनी चाहिए या फिर उस्मान सैफ़ी को मिलनी चाहिए। ये एक सबसे बड़ा सवाल है। इसका जवाब आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके देना, ताकि और लोगों तक ये बात पहुंच सके। दोस्तों फिलहाल अभी के लिए इतना ही। जैसे कोई और अपडेट आती है प्रॉपर्टी को लेकर के <clears throat> या फिर प्रॉपर्टी का जो असली वारिस कौन होगा, इसके ऊपर कोर्ट क्या फैसला सुनाती है, ये भी देखने वाली बात है। और जैसे ही कोई अपडेट आएगी सबसे पहले आपको हमारा चैनल बताएगा। तो दोस्तों फिलहाल अभी के लिए इतना ही। मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए आप खुश रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।